दोस्तों, जब भी आप घर बनाते हैं तो उसमें Cement यूज करते हैं और फिर आपके सामने दो कंडीशन आती हैं, एक OPC Cement, एक PPC Cement. समझ में नहीं आता कौन सा यूज करूं। यूट्यूब पे आपने बहुत सारे वीडियो देखे होंगे जिसमें टेक्निकली तो बताते हैं कि इसमें ये सब होता है, इसमें ये सब होता है, ये इस कोड से बनाया जाता है, ये इस कोड से बनाया जाता है, लेकिन प्रैक्टिकली ऑन साइट क्या डिफरेंस देखने को मिलते हैं ये कोई नहीं बताता। मैंने भी कई वीडियो देखे, मुझे ऐसा कोई वीडियो नज़र नहीं आया। लेकिन यहाँ पे मैं आठ बेसिक से डिफरेंस बताने वाला हूँ, आप सुनकर बड़ी आसानी से समझ सकते हैं कि दोनों में क्या डिफरेंस है। एक अनपढ़ आदमी भी आसानी से समझ जाएगा। तो इस वीडियो को पूरा देखते रहिए। आगे हम पूरा समझते हैं कि OPC Cement और PPC Cement में क्या अंतर होता है। यहाँ पे मैंने लिख के रखा है, पूरा इंजीनियरिंग लैंग्वेज में है, आपको समझ में नहीं आएगा, कोई नहीं, मैं समझाते जाऊंगा। तो पहला पॉइंट है, यहाँ पे जो OPC Cement होती है उसमें आईएसआई मार्क जो होता है वो ब्लैक कलर में होता है और PPC Cement में रेड कलर में होता है। ठीक है, इस बात का ध्यान देके आप चेक कर सकते हैं कि ये OPC है कि PPC है। और दूसरा जो अंतर होता है, यहाँ पे OPC Cement का जो फ़ायदा है कि OPC Cement फास्ट वर्क अपन को करना है, जैसे कि अपन को कहीं ठेका लेके रखा है, फास्ट वर्क करना है तो OPC Cement अपन यूज करते हैं, क्योंकि ये अपनी इनिशियल स्टेज जल्दी पूरी कर लेती है। सात दिन में अपनी स्ट्रेंथ पूरी कर लेती है, फिर धीरे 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 अपनी स्ट्रेंथ गेन करने लगती है। लेकिन PPC Cement में वही उल्टा होता है, स्लो वर्क होता है। सात दिन में अपनी आधी स्ट्रेंथ गेन करेगी, फिर उसके बाद धीरे धीरे बाकी आधी गेन करती रहेगी। ठीक है, तो इसमें थोड़ा सा स्लो वर्क होता है। अगर आपको पर्सनली घर बनाना है तो आप PPC यूज कर सकते हैं, थोड़ा धीरे काम करती है लेकिन अच्छा काम करती है। यहाँ पे OPC Cement में ग्रेड होते हैं, मान लो कि टाइप होते हैं, इसमें केवल एक ही ग्रेड होता है, तो मैंने यहाँ पे नो ग्रेड लिख दिया। OPC में फ्लाई एश नहीं होता है, फ्लाई एश जो मटेरियल होता है वो OPC Cement में नहीं होता है, जबकि PPC में 25 टू 35% फ्लाई एश होता है। और यहाँ पे छठवां टॉपिक मैंने वही लिखा है कि speedily strength in initial time, यानी कि ये अपने शुरुआत का जो स्ट्रेंथ होती है वो जल्दी गेन कर लेती है। यही उल्टा है PPC Cement में, ये धीरे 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 काम करती रहती है, अपनी स्ट्रेंथ गेन करती रहती है। सातवां पॉइंट यहाँ पे है प्रॉपर क्यूरिंग नॉट रिक्वायर्ड. ठीक है, OPC Cement में यही खासियत होती है कि आप सात दिन तक अच्छे से क्यूरिंग कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं आने वाली। सरकारी साइट होती है वहाँ तो प्रॉपर होती नहीं क्यूरिंग, दो चार दिन क्यूरिंग हो जाती है और ज़्यादातर OPC Cement ही यूज की जाती है, तो प्रॉपर क्यूरिंग की ज़रूरत नहीं होती है। लेकिन PPC Cement में आपको तभी स्ट्रेंथ मिलेगी जब आप प्रॉपर क्यूरिंग करेंगे, यानी कि बिल्कुल स्ट्रिक्टली आपको क्यूरिंग करना है, बिल्कुल प्रॉपर क्यूरिंग करना है।
लास्ट पॉइंट है कि स्ट्रेंथ लो होती है OPC Cement की। आप जानते ही हैं कि स्लो वर्क करती है तो लोग भूल जाते हैं कि भाई अब काम हो गया, अपन यूज कर सकते हैं, स्लैब डाल दी, अब उसको यूज कर सकते हैं सात दिन बाद, तो फिर क्यूरिंग व्यूरिंग करना भूल जाते हैं, इसलिए उसमें प्रॉपर स्ट्रेंथ नहीं आ पाती है। जो इनिशियल टाइम में स्ट्रेंथ आई बस वही उसी स्ट्रेंथ को पूरा समझ लेते हैं, लेकिन उसमें जो है पूरे टाइम तक क्यूरिंग करते रहें तो प्रॉपर स्ट्रेंथ आ जाती है, लेकिन ज़्यादातर लोग ऐसा नहीं करते हैं। तो कुल मिला के OPC Cement में स्ट्रेंथ कम होती है, PPC Cement में आपको पूरा काम करना पड़ेगा तभी स्ट्रक्चर को यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो इसमें ज़्यादा स्ट्रेंथ होती है PPC Cement में। तो ये बेसिक से डिफरेंस देखने को मिलते हैं जो कोई बताता नहीं है। इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।